एपिसोड की शुरुआत में किम को देखते हैं जो मिंजी को किडनैप करके उसका रेप करता है, फिर उसका नेम प्लेट अपने डायरी में रखता है। फिर देखते हैं कि वो लड़की मर चुकी है तो टेंशन में आ जाता है। फिर जब पुलिस उसको अरेस्ट करके वहाँ के रिवर पे तलाशी लेते हैं तब मिंजी की लाश मिलती है पानी में से। उसका फादर उसको रो रो के गालियाँ देता रहता है। फिर उसके बाद उसको पंद्रह साल की जेल होती है, बट अच्छा बिहेव करने की वजह से दो साल कम हो जाता है। किम अलग अलग प्रोफेशन की लड़कियों को टारगेट करता था और रिकॉर्ड के लिए उनका नेम प्लेट जमा करता था, बट लास्ट वाली के मर्डर के लिए उसको पंद्रह साल की सज़ा सुनाई थी। फिर कमिश्नर चीफ को कॉल करके बोलता है जल्दी से ये केस ख़त्म करने को। फिर वो सोल्यूशन मांगता है तो ये लोग बोलते हैं कि हमें अभी लोगों को रोकना होगा अटैक करने से, हमें उसको प्रोटेक्ट करना होगा ताकि किम को कोई मारे नहीं। फिर चीफ उस मास्क वाले की लोकेशन पूछता है तो साइबर वाला बोलता है कि उसकी आईपी अलग अलग देश में चेंज हो रही है तो अट्रैक्ट करने में थोड़ा मुश्किल है। चीफ लास्ट में उसे धमकी देता है कि अगर एक हफ्ते में लोकेशन नहीं दोगे तो तुम्हारी टीम को निकाल दूंगा। फिर बाकी ऑफिसर को बोलता है कि कुछ आदमियों को भेज के किम के घर के पास पहरादारी करने के लिए और आस पड़ोस में भी जाकर चेक करने के लिए। जब किम जेल से छूटेगा तो उस पर नज़र रखना, मुझे नहीं पता तुम लोग कैसे करोगे और कितना खर्च करोगे, बट मेरे इलाके ना ही किम कोई मुश्किल खड़ी करना चाहिए और ना ही उसको कोई मारना चाहिए। फिर चीफ पूरे मीडिया में बोलता है कि अगर कोई भी धमकी या किम को मारने की कोशिश करेगा किसी मास्क मैन के कहने पे तो टेररिज्म डिक्लेयर होगा एंड उसको बहुत सख्त सज़ा मिलेगी। ये टॉपिक को लेके न्यूज़ में भी बात करते हैं कि ऐसा कोई लॉ नहीं है जो चीफ बोल रहे हैं, ज़रूर पुलिस वाले टेंशन में हैं, या तो वो ऐसा बोल के पब्लिक में डर डाल रहे हैं या फिर पुलिस अपने सीनियर को दिखा रहे हैं कि वो बहुत कोशिश कर रहे हैं। उधर जेल में किम का डिस्चार्ज प्रोसेस हो जाता है। फिर उसको सारे डिटेक्टिव बोलते हैं पब्लिक बहुत ज़्यादा गुस्से में, इसलिए हम लोग तुम्हें प्रोटेक्शन देंगे तुम्हारे घर तक का। वो बोलता है मैं अकेले जा सकता हूँ, कोर्ट ने सज़ा सुनाई थी और मैंने वो सज़ा काट ली, तो अब क्या। जुनसिक भड़कता है कि सज़ा करने से तुम्हारे गुनाह थोड़ी ना माफ़ हो जाएंगे। उसका सीनियर उसको शांत करवाता है। फिर वो बोलता है जैसे हम बोल रहे हैं वैसा करो वरना मारे जाओगे। फिर वो बाहर जाते हैं, पब्लिक बहुत ज़्यादा चिल्लाती रहती है, कुछ तो उसको मारने भी जाते हैं तो जुनसिक उसको रोकता है। फिर वो लोग किम को बचा के गाड़ी में ले जाते हैं। चारों तरफ से लोग अंडे फेंकने लगते हैं। किम बोलता है कि हेल जैसा वेलकम पार्टी ये है। फिर न्यूज़ में बात चलती है कि लोग डिमांड कर रहे हैं ऐसे क्रिमिनल को सोसाइटी में नहीं होना चाहिए, दूसरे बच्चे कैसे सेफ फील करेंगे ऐसे क्रिमिनल के छूटने पे। तो दूसरा बोलता है कि अभी पॉइंट ये नहीं है कि लोग क्या चाहते हैं, अभी प्रॉब्लम मास्क मैन है जो लोगों को मर्डर करने पे पैसा दे रहा है। किम को तो लोगों ने नाम दे दिया है चलता फिरता बोनस और 20 बिलियन बैंक अकाउंट, इसके खिलाफ कुछ एक्शन लेना चाहिए। वहाँ चैंग रेस्टोरेंट में बैठ के न्यूज़ देखता है और जुनसिक को भी देखता है। यहाँ गाड़ी में किम को एक पेपर देते हैं कि इसी हिसाब से बोल के लोगों से माफ़ी मांगने के लिए। फिर जब वो पूछता है कि लोग मेरे पीछे क्यों है, तब जुनसिक बताता है कि तुम्हारे सर पे 20 मिलियन पैसे हैं तुम्हें मारने के लिए। तो उसको विश्वास नहीं होता है। फिर बोलता है सच में क्यों, कौन कर रहा है ये सब। तब जुनसिक बोलता है लगता है तुम भूल गए हो कि तुमने जो गुनाह किए थे। वो बोलता कोर्ट ने जो सज़ा सुनाई वो मैंने काट ली, अब मैं आज़ाद आदमी हूँ, पुलिस का कोई हक नहीं बनता है मेरी आज़ादी को रेस्ट्रिक्ट करने का। जुनसिक बोलता है मैं बताऊँ विक्टिम के साथ जो तूने किया था आज़ादी का।
सीनियर उसको रोक के शांत करता है और किम को बोलता है कि अच्छे से सब याद कर। वो बोलता है मुझे डिनर में सुशी देना, बहुत दिन हुए टेस्ट किए, तो फिर मैं पूरा याद करूँगा। फिर उसके घर के पास भी सारी मीडिया लोग सब जमा रहते हैं, वहाँ पर भी सब लोग उस पर हमला करने की कोशिश करते, बट पुलिस लोग सभी उसे बचा के घर के पास ले जाते हैं। फिर वहाँ पर खड़ा होकर किम सबसे माफ़ी मांगता है और ये दिखावा करता है कि उसको बहुत पछतावा हो रहा है एंड रोने की एक्टिंग भी करता है। फिर घर में जाने के बाद बड़ा मस्त आराम से मज़े लेते हुए सुशी खाता है। पुलिस लोग उसके पैर में इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस लगाते हैं ताकि उसकी लोकेशन पता रहे। वो बोलता है कि देखा जाए तो मुझे प्रोटेक्शन की ज़रूरत है, क्योंकि अगर मेरे सर पर 20 बिलियन है तो मुझे ज़्यादा प्रोटेक्शन की ज़रूरत है ना बाकी लोगों से, तो ये इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस की क्या ज़रूरत है। फिर वो एग्रीमेंट साइन करता है कि वो पुलिस के साथ कॉर्पोरेट करेगा। सीनियर बताता है कि तुम्हारे घर के चारों ओर पुलिस रहेंगे जो तुम्हारी रक्षा करेंगे। वो बोलता है कि पुलिस लोगों को भी तो पैसे की ज़रूरत होती है, तो तुम लोग भी तो हमला कर सकते हो, स्पेशली ये जुनसुक। ये सुन के वो भड़कता है कि तू अभी खा कैसे सकता है, हाँ? उसको मारने जाता है, बाकी लोग उसको रोकते हैं। वहाँ देखते हैं एक औरत को फिशिंग करके एक मछली लेके जा रही थी। न्यूज़ में भी आता है कि कैसे मास्क मैन ने रोलेट घुमा के किम को नया टारगेट बनाया है, जिसकी वजह से बहुत सारे लोग में आतंक मच गया है। बट अभी किम अपने घर पर है एंड पुलिस उसकी सुरक्षा कर रही है। अगर कोई भी एक्शन करता है किम के खिलाफ तो उसको सख्त से सख्त सजा मिलेगी। बट मास्क मैन है कौन अभी भी ये नहीं पता चल रहा है। उधर देखते हैं कि वो औरत और कोई नहीं मिंजी की माँ रहती है। वो अपने हस्बैंड को दवाई खिला के बोलती है कि अगर मैं घर नहीं आई तो सोशल वर्कर को बुला लेना। यहाँ किम की वाइफ लॉयर के साथ आती है और किम से डिवोर्स मांगती है कि उसको कोई पैसा नहीं चाहिए, बस अपने बेटे की कस्टडी लेनी है। किम भड़क जाता है कि इतने साल बाद मैं घर आया हूँ और मेरा बेटा मुझसे मिलने तक नहीं आया। बट लॉयर उसको रोकता है उसकी वाइफ से मिलने के लिए भी, तो वो भड़क के चाकू से उसको मारने जाता है। पुलिस वाला उसको रोकता है, तभी उसकी वाइफ बोलती है कि हमें तुम्हारी ज़रूरत नहीं है, इसलिए हमें वापस मत ढूंढना, और दोनों चले जाते हैं। वहाँ मिंजी की माँ मछली को काट के उसमें से जहर निकाल के एक बोतल में रखती है, फिर एक बंदूक जैसे भी रेडी करती है। या ऑफिसर एक जगह जाके चैंग के बारे में पूछती है तो उधर से मालूम पड़ता है कि चैंग एक लड़की को परेशान करता था, जिसकी वजह से वो लड़की खुद की जान ले लेती है। इधर देखते हैं कि एक वॉचमैन पार्किंग लॉट में देखता है कि एक आदमी जुनसिक की गाड़ी के नीचे है एंड वो चैंग रहता है। जब वो पकड़ा जाता है तो वहाँ से भाग जाता है। जब जुनसिक को मालूम पड़ता है तो जाकर चेक करता है डिक्की में कि उसके पैसे है या नहीं है। फिर अपना डैश कैम फुटेज चेक करता है जिसमें चैंग उसको इशारा करता रहता है कि मैं तुझे देख रहा हूँ। तो जुनसिक गाड़ी लेके वहाँ से दूर जाता है और सोचता रहता है कि पैसे का करे क्या। तभी उसके साथी का कॉल आता है, वो बोलता है कि किम पी के बाहर जाने को कर रहा है, हमारी नहीं सुन रहा है, तुम जल्दी से आके उसे संभालो। तो जुनसिक वहाँ के लिए निकलता है। हाँ देखते हैं कि किम के घर के रास्ते में हर गाड़ी की चेकिंग होती। फिर मिंजी की मॉम से पूछते हैं कि आप कहाँ जा रहे हो, तो वो बोलती कि मैं अपनी बेटी से मिलने जा रही हूँ। फिर उसकी गाड़ी भी चेक करते हैं, जब कुछ नहीं मिलता है तो उसको जाने देते हैं।
वहाँ जुनसुक घर पहुँचता है और उसको पूछता है कि अभी इतनी रात में तुम्हें कहाँ जाना है, चुपचाप अंदर जाओ। बट वो बोलता है कि नहीं मुझे कुछ काम है, मैं करने जाऊंगा। वो पूछता है क्या काम है, तो वो नहीं बताता है। ऊपर से रिपोर्टर को चिल्लाने लगता है कि रिपोर्टर मेरी बात सुनो, ये पुलिस वाले मुझे चैन से जीने नहीं दे रहे हैं, मेरी आज़ादी रोक रहे हैं। तो पुलिस वाले उसको बोलते हैं अच्छा ठीक है, हमें बताओ तुम्हें कहाँ जाना है ताकि हम प्रिपेयर हो सके। तो वो बोलता है कि मुझे कन्वीनियंस स्टोर जाना है जो नज़दीकी है। तो वो बोलता है कि ठीक है मुझे बताओ क्या लाना मैं लेकर आ जाऊँगा। तो वो बोलता है, फिर से रिपोर्टर को चिल्लाने लगता है। तो जुनसिक बोलता है अच्छा ठीक है। फिर अपनी टीम वालों को बोलता है जाके तैयारी करो। और वो किम को बोलता है कि तुम्हारे पास तीन मिनट रहेगा खरीद के पे करने के लिए। वो उससे पाँच मिनट मांगता है। फिर पुलिस लोग जाके स्टोर को खाली करवा देते हैं। फिर पुलिस किम को प्रोटेक्शन देते हुए उस स्टोर ले जाते हैं। मिंजी की मॉम देख लेती है तो तीर में मछली का जहर लगा के हथियार तैयार रखती है। फिर वो स्टोर में घुसने को करती तो पुलिस वाला उसको रोकता है। तो वो बोलने लगती है कि मुझे डायबिटीज़ है, ब्लड प्रेशर है, मुझे चॉकलेट चाहिए। तो वो बोलता है कि ठीक है जल्दी करना। फिर वो अंदर जाके किम पे निशाना लगाती है, बट निशाना चुक जाता है, किम बच जाता है। दूसरी बार निशाना लगाने जाती है तो जुनसुक उसको रोकता है, किम को एक पुलिस वाला बचाता है। फिर पुलिस वाले मिंजी की मॉम को लेकर जाते हैं। फिर जुनसुक देखता है कि उसके साथी को एक तीर लग गया है। जुनसुक उसकी मॉम से पूछता है कि आखिर उस तीर में था कि क्या उसका कोई एंटीडोट है, पर वो कुछ भी नहीं बोलती है। फिर पुलिस स्टेशन में सारे पुलिस वालों को पता चल जाता है कि वो लास्ट विक्टिम की माँ आखिरी कैंसर के स्टेज पर है। उसके हस्बैंड ने जब अपनी बेटी की न्यूज़ सुना था तो वो मेंटली बीमार पड़ गया था। फिर वो लोग अंदर जाते हैं। सीनियर बोलता है कि हम समझ सकते हैं आपको कैसा फील हो रहा होगा, बट हम भी कुछ नहीं कर सकते, जो कानून है उसने ही सज़ा सुनाई है। फिर वो पूछती कि जिस पुलिस वाले को तीर लगी थी वो ठीक है, तो वो बोलता है कि जहर पूरी बॉडी में फैल गया है, इसलिए अभी भी उसकी हालत गंभीर है। जुनसिक बोलता है कि मैंने सुना आपके हस्बैंड मेंटली बीमार है, तो आपके बिना वो क्या करेंगे, जो जिंदा है उनको तो जीना ही पड़ेगा ना। वहाँ देखते हैं कि एक आदमी सूटकेस लेकर जाता रहता है। मिंजी का फादर बाहर आकर देखता है, उसको लगता है कि उसकी वाइफ आ गई है। बाहर आकर देखता है कि मास्क मैन वाला सूटकेस पड़ा हुआ है जिसमें मिंजी की मॉम का नाम लिखा होता है। एंड यहीं पे एपिसोड खत्म हो जाता है। तो आगे देखते हैं कि आखिर मास्क मैन ने पैसे क्यों दिया जबकि किम तो अभी भी जिंदा ही है। ये सब जानने के लिए नेक्स्ट एपिसोड जरूर देखें।
तो नेक्स्ट एपिसोड देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें एंड बेल नोटिफिकेशन ज़रूर ऑन करें। अगर ड्रामा अच्छा लग रहा हो और वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। Bye, take care.